मेनका के बेटे की शादी को यूं तो चौदह दिन बीत गए थे, मगर घर परिवार में हुई मौत के कारण बहू की पहली रसोई अभी तक अधूरी थी। तो आज रसोई में पूड़ियां बनने वाली थी। पूरा घर गैस पर चढ़े सरसों के तेल से महक जो रहा था। आज घर में बहू की पहली रसोई जो थी, मेनका अलग ही चमक रही थी। आह, एक बार तो गंगा नहा लिया ना टीना के जाजी। औलाद का ब्याह करना भी एक बार का सिरदर्द और दूसरे दिन का सुकून सा लगता है। नारायण चुपचाप अपना हिसाब किताब कर ही रहा था, तभी मेनका घड़ी में देखती है। पर बहू अभी तक उठी क्यों नहीं? बहू, ओ बहू, मंजरी बिटिया। मेनका जाकर गैस को धीमा कर देती है और झर को गर्म तेल में डुबोकर बाहर निकालते हुए कमरे की ओर बढ़ती है। मेनका धड़ाम करके दरवाजा खोलती है। उसके त्योर चढ़े हुए थे, चेहरे पर हिंसक क्रोध था, हाथ में धधकता गर्म झर और कमरे के बिस्तर पर कंबल ओढ़े एक लड़की। मेनका उफनती हुई बिस्तर की ओर बढ़ती है। वह देखती है कि बिस्तर से लड़की का हाथ बाहर लटक रहा था। मेनका आव देखती है न ताव और गर्म झर पूरा उसके हाथ पर चिपका देती है। हाथ जल चुका था। लड़की हड़बड़ाकर उठती है और चेहरे से कंबल हटाती है। माँ जी आप ये मेरा हाथ क्यों जला दिया? कितनी बार बोला है आरोही, माँ नहीं आंटी बोल मुझे, आंटी। ये समय है उठने का। घर में कोई काम धंधा या जिम्मेदारी है या नहीं? घड़ी देख, पूरे आठ बज रहे हैं। तभी पीछे से लाल साड़ी में नई दुल्हन मंजरी आती है। वह दरवाजे से अपनी सास मेनका को देखती है, फिर आरोही का जला हाथ देखती है। उसकी आंखें छलक जाती हैं। बस उठने ही वाली थी, कल देर रात तक पढ़ रही थी तो आंख नहीं खुली। सॉरी माँ। नहीं नहीं आंटी जी। आंख फोड़ दूं तेरी, बहाने बहाने बहाने, जब देखो बहाने लगाती है। नारायण बाहर बैठा कलेश की आवाज सुन रहा था। वह अपने सीने पर हाथ रखता है और बिना कुछ बोले घर से बाहर चला जाता है। पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, अरे छोरी की जात है, हाथ में किताब ना ये झर अच्छा लगे है। या बात समझना आए तुझे? रुक तेरा टंटा ही आज काटूं आज। और मेनका टेबल पर रखी उसकी किताबों की ओर बढ़ती है। ये देख आरोही मेनका के पाँव में गिर जाती है। माँ जी नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत करो, मैं अगली बार से ध्यान रखूंगी, पक्का ध्यान रखूंगी, मुझे माफ कर दो। मंजरी की आंख अपनी ननद का दर्द देखकर भर आई थी। वह सुबक रही थी। मम्मी जी रुक जाइए, बस इतना जुल्म सही नहीं है। मंजरी मेनका की बात जिस तरह काटती है उसे भी अचंभा होता है। क्या बोली तू? हैं? कल की आई गोरैया गिद्ध की तरह चोंच लड़ाने लग गई है। मंजरी आरोही के पास जाकर बैठती है और उसके आंसू पोंछती है। आरोही रोकर भाभी से मेनका को रोकने की अरदास करती है। भाभी किताबें बचा लो भाभी, अगले हफ्ते मेरे इम्तिहान है, भाभी प्लीज।
कुछ नहीं होगा। मम्मी जी, मैंने कहा इस तरह जुल्म नहीं करो मेरी छोटी पर। और आरोही सिहर कर मंजरी को थाम लेती है। मंजरी के आंसुओं के बीच से एक शैतानी मुस्कान बिखरती है और वह पीछे साड़ी की आड़ में छिपाया गर्म एक और झड़ निकालती है और आरोही को दिखाती है। मम्मी जी, जुल्म कभी आधा अधूरा नहीं किया जाता। <laughs> हाँ, उठाओ इसकी किताबें और झोंक दो चूल्हे में। मंजरी का ऐसा बदलाव देख आरोही हक्की बक्की रह गई। पिछले पंद्रह दिन से तो आरोही मंजरी की जान जैसी थी, फिर आज ये कैसे? मंजरी उठकर जमीन पर पड़ी आरोही के दोनों तलवों पर गर्म झड़ लगाकर उनको भी जला देती है। मेनका ये देख बहुत खुश होती है। वारी मेरी बहू रानी, मैं तो सोची आज मेरी बिल्ली मुझे ही कैसे म्याऊं कर रही है। <laughs> ना ना मम्मी जी, आपको म्याऊं कर दूंगी तो आपकी छीके से रबड़ी मलाई कैसे खाऊंगी? आप तो हमारी सरकार हो, आपको तो मेरा बहुमत जाएगा ही। <laughs> मेरे को तू एमएलए बना दे और अब देख या को तो आज मैं बैरिस्टर बनाकर ही छोड़ूंगी। मेनका आरोही की किताबें कागज सब उठाकर कमरे के बाहर जाने लगती है। पीछे पीछे मंजरी भी आरोही को चिढ़ाते हुए बाहर जा रही थी। घायल हालत में आरोही उठने की कोशिश कर रही थी। मत करो माँ भाभी, मत करो ऐसे, मैं भीख मांगती हूँ। मगर आरोही से उठा नहीं जाता और वो रेंग रेंग कर बाहर आती है। मेनका मंजरी दोनों आरोही को ऐसे देख हंस रही थी। तरस आता है तुझ पर आरोही, बेचारी। मम्मी जी चला डालो इसकी पोथी पाने सब। तभी टीना भी अपने कमरे से आंख मलते हुए बाहर आती है। मॉम क्यों तंग कर रही हो? ये सब क्या शोर है? कल लेट मूवी खत्म करके सोई थी, पर आप लोग चैन से सोने ही नहीं देते हो। हट। अरे ना मेरी सोन पपड़ी, ये तो तेरी बहन है ना, यानो सुबह पहले तमाशो कर रखो है, वरना तो मेरी रसमलाई को मैं जगाऊंगी क्या। टीना जमीन पर गिरी आरोही की ओर देखती है और मुंह चिढ़ाकर दरवाजा धम बंद करके सोने चली जाती है। अब मंजरी, ये इस आरोही का क्रियाक्रम फटाफट कर और छुट्टी कर। मम्मी जी, क्रियाक्रम नहीं कार्यक्रम। <laughs> यू आर सो फनी ना। <laughs> और दोनों आरोही के सपने को चूल्हे की धधकती ज्वाला में धू-धू करके जला देती हैं। वह फर्श पर बेबस पड़ी रोती रहती है और सिर्फ रोती रही। मेनका और मंजरी उसके करीब आती हैं और उसके बाल खींचकर उसे उठाती हैं। हो गया ड्रामा खत्म, तो अब काम धंधे में लग जा, मेरे तो हिस्से में ससुरी औलाद ही खोटी आई है। हाँ। मेनका बड़बड़ाती चली जाती है और तभी मंजरी मलहम लाकर आरोही के हाथ में रखती है। डियर ननद मेरी, तुमको लगा कि आज मेरी रसोई है तो तुमको काम से छुट्टी मिल जाएगी। अरे मैं तो घर की बहू हूँ, भला मैं काम क्यों करूंगी? <laughs> ये पोत लो और लग जाओ पूड़ियां उतारने में, तुम्हारे भैया आने वाले हैं लंच के लिए। आरोही सुबकियों के साथ मलहम लगाती जा रही थी और अपनी असली माँ राधा को याद कर रही थी। एक माँ शब्द ही तो होता है जो जन्म से साथ चिपक कर आता है, फिर माँ औलाद को सीने से चिपकाती है, खुद की भूख काट कर अपना निवाला बांटती है। पर मेनका माँ जी ने तो मेरे गर्म झड़ से मुझे ही चिपका दिया।
वो तो मेरा निवाला काट कर अपनी भूख भी मिटा लेती है। तेरे जाने के बाद मैंने तो बाबा से माँ नहीं मांगी थी, फिर भी उन्होंने ऐसा क्यों किया माँ? तेरी बहुत याद आती है। काश तू अभी आकर मुझको अपने सीने से चिपका लेती माँ। आरोही, बहुत दुख रहा है। हाँ आ, माँ के पास आ जा। आरोही लंगड़ा कर राधा के करीब जाती है और राधा से चिपक कर बिलक बिलक कर रोती है। माँ माँ तू चली क्यों गई? मैं तुझसे नाराज़ रहना चाहती हूँ, पर तू नज़र भी तो नहीं आती। मैं तो माँ बोलने के लिए भी तरस गई हूँ। याद है, बचपन में तू बताती थी कि तुझको मेरे मायके की बहुत याद आती है, नानी की बहुत याद आती है, पर मेरे पास तो माँ बिना मायका भी नहीं बचा। बोल ना माँ, कुछ तो बोल। आरोही राधा के चेहरे को थाम लेती है। राधा की आँखें भी नम थी। वह अपनी ज़ुबान से बोल ही रही थी कि तभी दरवाजे की घंटी बजती है और राधा आरोही को दरवाज़ा खोलने का इशारा करती है। मैं अभी देखती हूँ दरवाजे पर, तू जाना मत कहीं, मैं बस अभी आई। और आरोही दरवाजे की ओर बढ़ती है, तभी राधा वहाँ से गायब हो जाती है। माँ, माँ कहाँ गई माँ? माँ माँ, माँ कहाँ है तू? तेरी बहुत याद आती है माँ। मैं इतनी बड़ी थोड़ी हूँ कि बिना माँ के रह लूँगी। नन्ही आरोही फूल चढ़ी तस्वीर को उठाकर सीने से लगाती है और फूट फूट कर रोती है। सब कहते हैं माँ मर गई, भाई भी बोला, पापा भी बोले, आरोही बेटा माँ मर गई, पर तेरे मरने की सजा मुझे क्यों मिल रही है माँ? तू कहती थी कि मरने वाले लोग सब आसमान के तारे बन जाते हैं, नानी भी तारा बन गई थी। आरोही दौड़कर छत पर जाती है और आसमान देखती है जहाँ ढेरों तारे फैले थे। माँ, तू भी यही है ना, आसमान में तारा बनकर? पर तूने जाने से पहले क्यों नहीं बताया कि तू कौन सा वाला तारा बनेगी माँ? यहाँ कितने तारे हैं, तुझे कैसे तोड़कर खुद के पास वापस लाऊं माँ? <laughs> मेरी माँ। और तभी दरवाजे की घंटी बजती है। छोटी आरोही अपनी भावनाओं पर काबू करके दरवाजा खोलने भागती है तो देखती है उसके पिता दरवाजे पर खड़े हैं और उनके साथ दुल्हन के जोड़ी में मेनका थी, जो आरोही को देख मुस्कुरा रही थी। बाबा ये
ये तुम्हारी नई माँ है बिटिया।
नारायण ने जितनी आसानी से आरोही से ये लाइन कही थी, उतना मुश्किल था आरोही के लिए ये बात अपनाना कि अब उसकी माँ राधा की जगह एक नई माँ लेने वाली है। जैसे घर में रखे कांच के गुलदस्ते के टूटते ही वहाँ कोई दूसरा गुलदस्ता रख दिया जाए। आरोही ने मेनका के पांव छूकर प्रणाम किया और मेनका ने पूरा घर आंख फाड़ फाड़ कर देखा। पड़ोस मोहल्ले में बात फैल गई थी कि नारायण की जवानी ने अपनी पत्नी की मैयत शांत होने का भी लिहाज किए बिना ही अपनी बची खुची जवानी के खूब मजे किए।
हाय हाय मेनका, सुना है तुझमें और नारायण में पंद्रह बरस का अंतर है पूरा। बूढ़े से ब्याह करने की क्या मन में आई तेरे? <laughs> अरे भाभी जी, ना उम्र की सीमा हो ना जन्म का हो बंधन, जब प्यार करे कोई तो देखूं मैं केवल मन और धन भी। <laughs> इतना धनवान आदमी की लुगाई मर गई और मैं फायदा भी ना उठाऊं तो फिर मैं कैसी औरत हुई भला। अब नाम मेनका है तो अपने हुस्न में तो फंसाऊंगी ही, वरना नाम ना खराब हो जाएगा मेरा। हाँ। <laughs> भाई वाह, प्रेम हो तो मेनका जैसा करो, आरोही तो बिल्कुल ही लकी है। धीरे धीरे आरोही अपनी सौतेली माँ से प्यार करने लगी थी, उसे ज्यादा शिकायतें नहीं थी, पर वहीं मेनका धीरे धीरे अपना हर रंग बाहर लाने लगी थी। आरोही बेटा, मुझको जरा डॉक्टर ने बोला है कि काम करने से मेरे बेबी को जन्म नहीं दे सकूंगी, तुम मेरी मदद करोगी ना?
माँ, मेरे रहते आप क्यों काम करेंगी?
और दस साल की आरोही ने पूरा घर संभाल लिया था। मेनका रानियों की तरह राज करती और आरोही नौकरानियों की तरह काम। नारायण की आंख पर तो मेनका पहले ही पट्टी बांध चुकी थी। समय बीतता गया और फिर मेनका की बेटी हुई टीना। उस दिन से मेनका ने ना आरोही से सीधे मुंह बात करी ना उसका सिर सहलाया। बेचारी आरोही की पहली माँ के साथ दूसरी माँ भी छिन गई थी।
माँ, मैं छोटी बेबी को देख लूँ एक बार?
ये क्या मामा लगा रखा है? आंटी बोल, मैं तेरी माँ नहीं हूँ, सौतेली हूँ, और तू नहीं, टीना मेरी बेटी है। और मेनका आरोही के गाल पर एक चांटा मार देती है और आरोही रोकर बस इतना कहती है,
सौतेला होने से माँ बदल जाती है क्या माँ? हाँ।
उस दिन पहली बार आरोही को लगा था जैसे आसमान से उतरकर उसकी माँ राधा उससे मिलने आई हो। बिटिया, बहादुर बच्चे रोती नहीं है। ये सुनते ही आरोही राधा के सीने से लग फबक पड़ी।
मैं बहादुर नहीं हूँ माँ, नहीं नहीं हूँ मैं बहादुर।
आरोही दरवाजा खोलती है तो सामने उसका भाई गौरव था। गौरव को देखते ही उसकी बीवी मंजरी चहकते हुए अपने कमरे से भाग कर आती है और उसके सीने से लग जाती है। गौरव मंजरी को साइड कर देता है। वह आरोही को गुस्से से घूर कर देखता है और वह नजर झुका लेती है। क्या आरोही की परीक्षा ऐसी ही चलती रहेगी या इस कैद से वो कभी बाहर पंख निकाल पाएगी? जानने के लिए देखते रहिए मायका एक कैद, केवल LOVE CITY पर। Thanks for watching.